तुम छत्तीस साल के हो गए अर्जुन। इस उम्र में एक प्रोफेशनल स्पोर्ट्समैन रिटायर होता है।
ख्वाब देखने की कोई उम्र नहीं होती और उसे पूरा करने का कोई सही वक्त नहीं होता।
फिल्म Kabir Singh के बाद अब शाहिद कपूर एक और सुपरहिट फिल्म लेकर आने वाले हैं जिसका नाम है जर्सी। रणजी खिलाड़ी की जिंदगी पर बन रही Bollywood फिल्म जर्सी की शूटिंग इन दिनों उत्तराखंड की देहरादून में चल रही है। सोमवार को कासीगा स्कूल के क्रिकेट मैदान में तकरीबन पाँच घंटे की शूटिंग चली, जिसमें अभिनेता शाहिद कपूर ने बल्लेबाजी करते हुए खूब पसीना बहाया। इस दौरान उन्होंने कई चौके और छक्के भी लगाए। वेल, आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपसे शाहिद कपूर की अपकमिंग फिल्म जर्सी की। अगर आप भी फिल्म से जुड़े स्टार कास्ट और स्टोरी के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की कहानी की। तो आपको बता दें कि फिल्म जर्सी साल दो हज़ार उन्नीस में आई तेलुगु फिल्म का रीमेक है। फिल्म का नाम भी बिल्कुल एक सा ही रखा गया है। फिल्म बेस्ड है एक ऐसे क्रिकेटर पर जो क्रिकेट खेलना छोड़ देता है। इसके पीछे वजह होती है उसका मैच फिक्सिंग में फंस जाना, जबकि वो बिल्कुल इनोसेंट होता है। लेकिन वक्त उस क्रिकेटर के साथ ऐसा खेल खेलता है कि वो एक एक रुपए के लिए मोहताज हो जाता है। फिल्म में शाहिद कपूर क्रिकेटर अर्जुन रायचंद का किरदार निभाते हुए नजर आएंगे। फिल्म में शाहिद कपूर अब तक निभाए अपने सभी किरदारों से एकदम अलग किरदार निभाते हुए भी दिखाई देने वाले हैं। फिल्म में वो एक क्रिकेटर की भूमिका निभाएंगे जिनका एक छह साल का बेटा होता है। अपने बेटे के लिए नई जर्सी खरीदने के लिए वो काफ़ी मेहनत करते हैं, लेकिन उनको कहीं से भी सक्सेस नहीं मिलती, जिसके बाद मैच दोबारा से खेलने का वो फैसला लेते हैं और एक बार फिर से मैदान में उतरते हैं। ये फिल्म आपको एक क्रिकेटर के ब्रेकडाउन से लेकर एक इमोशनल स्टोरी तक का सफर बखूबी बताएगी। फिल्म में टीवी एक्ट्रेस मृणाल ठाकुर शाहिद कपूर के वाइफ साराह का किरदार निभाते हुए नजर आएंगी, जो कि फिल्म में शाहिद कपूर का काफी साथ देती हैं। एक्टर पंकज कपूर फिल्म में अर्जुन यानी कि शाहिद कपूर के कोच की भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। तो वहीं सुपरहिट फिल्म लक्ष्मी के बाद शरद केलकर फिल्म जर्सी में क्रिश देशमुख का किरदार निभाते हुए नजर आने वाले हैं। वेल, फिल्म में आपको काफी कुछ नया भी देखने को मिलने वाला है। शाहिद कपूर इस फिल्म में बिल्कुल अलग किरदार में नजर आएंगे। फिल्म की शुरुआत एक बुक स्टोर से होती है, जहां अर्जुन रायचंद का बेटा जर्सी की कहानी सुनाता हुआ नजर आता है। वेल, शाहिद कपूर आजकल जमकर इस फिल्म की शूटिंग में बिजी हैं। वो आए दिन इस फिल्म से जुड़ी कोई ना कोई नई अपडेट भी अपने फैंस के बीच अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के जरिए शेयर कर रहे हैं। वेल, आपको बता दें कि इस फिल्म की शूटिंग जल्द ही खत्म होने वाली है और इनसाइड सोर्सेज का कहना है कि फिल्म का ट्रेलर फरवरी तक रिलीज किया जाएगा, तो वहीं फिल्म मार्च के महीने में रिलीज की जाएगी। फिल्म से कई सारे पोस्टर्स भी रिलीज किए जा चुके हैं। तो वहीं शाहिद कपूर का हर एक लुक काफी ज्यादा दमदार और इंटेंस नजर आ रहा है।
वेल दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या फिल्म Jersey की कहानी शाहिद कपूर के फैंस को पसंद आएगी या फिर नहीं? और क्या शाहिद कपूर की अपकमिंग फिल्म उनकी फिल्म कबीर सिंह का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या फिर नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। साथ ही Bollywood इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी चटपटी और मसालेदार खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।